हेलो गाइस, कैसे हैं आप? आज हम बनाएँगे bhindikisabji, जिसके लिए हमने भिंडी को वॉश करके ले लिया है। अब इसे हम एक कपड़े से, जो कॉटन का कपड़ा हो सूखा साफ, उससे हमें अच्छी तरीके से पोंछ लेना है। <coughs> इसे अच्छी तरीके से हम पोंछ लेंगे। फिर इसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस में हम भिंडी को कट करेंगे। तो भिंडी को मीडियम साइज़ में कट करना है, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं। तो चलिए हम भिंडी जब से कट कर रहे हैं तब से मैं आपसे कहती हूँ, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो please like, subscribe, share, comments और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलिए, ताकि मेरी वीडियोस आप तक पहुँचती रहे और ऐसे ही रेसिपी मैं आपको बताती रहूँ। और रेसिपी पसंद आए तो फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करिए। जैसा कि आप देख रहे हैं हम भिंडी को कट कर रहे हैं, तो भिंडी हमारी कट होकर रेडी हो चुकी है। बस थोड़ी और बची है तो वो भी हम कट कर ले रहे हैं। तो भिंडी कट करके रेडी है। अब हम यहाँ पर कुछ छौंके के लिए सामान लिए तो मिर्चा, हींग और मेथी। मैंने बिना लहसुन प्याज की सब्ज़ी बनाई है यहाँ पर, तो मुझे यही तीन आइटम चाहिए थे। तो मैंने यहाँ तेल पहले से गर्म होने को चढ़ा दिया था। अब इसमें हम तीनों मसाले को ऐड कर देंगे। इसे अच्छे से चटकने देंगे जब तक लाल ना हो जाए, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा लाल मिर्च ऐड करेंगे, महीन वाला जो आता है वो। और यहाँ पर हम थोड़ा भिंडी को ऐड करके अच्छी तरीके से चला करके पकाएंगे। हमने लाल मिर्च इसलिए ऐड की है क्योंकि यहाँ पर हरी मिर्च लाल मिर्च दोनों मिला के हम ऐड करें हैं तो बहुत सी सौंधापन और अच्छी सब्ज़ी बनती है। इस वजह से स्वाद अनुसार नमक ऐड किया है। अब सब्ज़ी को हमें यहाँ पर ऐसे ही चलाते रहना है थोड़ी थोड़ी देर पर कि नीचे से लगे ना, और हमें सब्ज़ी को ढकना नहीं है, खुला ही पकाना है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। ऐसे ही सब्ज़ी हमें खुली पकानी है तो इसमें बिल्कुल लसार नहीं आएगा, भिंडी एक भी मतलब टूटेगी नहीं और बिल्कुल गलेगी भी नहीं। और बहुत ही अच्छी से एकदम कुरकुरी और क्रिस्पी सब्ज़ी बनेगी। और पराठे के साथ तो बहुत ही अच्छी लगती है। हम तो पराठे के साथ ही बनाए थे, बहुत ही मतलब देखते ही मुंह में पानी आ जाता है।
तो दोस्तों, ऐसे बीच में चेक कर लेना है भिंडी पकी है या नहीं, क्योंकि सब्ज़ी बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाती है। तो एक बार चेक कर लेना बनता है कि अब भिंडी के ऊपर है कि भिंडी कैसी है। अब बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भिंडी होती है तो बहुत जल्दी पक जाती है, थोड़ा सा वैसे होती है सख्त तो थोड़ा टाइम लेता है, बाकी सब्ज़ी बहुत तेज़ बन के रेडी होती है। तो ऐसे ही हमको चलाते रहना है। तो दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा मैंने अमचूर ऐड किया है। अमचूर ऐड करके मैं इसे चला लूँगी क्योंकि मेरी सब्ज़ी पक चुकी है। लास्ट में मुझे अमचूर को ऐड करना है। तो अब मैं इसको सर्व करती हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर पराठे के साथ सर्व किया है, आप रोटी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। रेसिपी पसंद आई हो तो दोस्तों और फैमिली के साथ शेयर करें। तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय. अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।